सो हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का फिर से आज की एक और नई वीडियो में और आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ एक और कमाल का ओफर और इस ओफर में आपको एक दो तीन नहीं बलकि पूरे 24 OTT अप्लिकेशन के सब्सक्रिप्शन करना है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं तो चलिए बिना किसे दिरे के आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं तो अगर आप भी सोनी लीव जी फाइस दिस्ट्रो टीवी चोपाल टीवी शेमारू टीवी स्पोर्स टीवी ऐसे 24 OTT अप्लिकेश सर्च करना है OTT Play अप्लिकेशन को इसके बाद में सिंप्ली इस अप्लिकेशन को आपको अपने फोन में इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद में आपको क्या करना है आपको अपने मुबाइल नमर को डालना है OTP वगरे सब्मिट करके लॉग इन हो जाना है तो जब आप login होंगे तो देखिए आपको उपर उपर subscribe का option मिलेगा जिसके पर आपको click कर देना है click करने के बाद में यहाँ पे आपके सामने OTT Play application के subscription plan आपको देखने के लिए मिलते हैं तीन तरह के plan यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे वो आपको मिलेगा मन्थली plan के उपर जिसके उपर आपको आजयाना है तो आने के बाद में सबसे पहला plan यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा power play monthly plan इसके बाद में आपको scroll down करते हुए नीचे आना है अब आप पुछेंगे कि कैसे हैं तो इसके लिए सबसे पहले इसी के नीचे आपको subscribe now का option मिलेगा जिसके पर आपको click कर दिना है click करने के बाद में हमारे सामने एक new tab open हो जाएंगी तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर हम धकास मतली प्लान subscription बाइ करते हैं तो यहाँ पे हमें कौन से OTT application के subscription मिलने वाले हैं सारे के सारे यहाँ पे mention किये गए हैं पूरे 24 OTT application के subscription आपको मिलेंगे तो चलिए हमें आना है नीचे तो जब आप नीचे आएंगे तो आप देखेंगे कि भई अभी भी यहाँ पे हमें 200 गुनचास रुपे परमत ही दिखा रहा है मगर अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक coupon code जिसे आपको apply करना है अपलाई करने के लिए देखें यहाँ पे आपको apply coupon code का option मिलेगा जिसकी पर आपको click कर देना है click करते ही यह आप से coupon code मांगेगा अब coupon code क्या है चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो यहाँ पे आपको capital letter में type कर देना है अब यहाँ पे जो आप coupon code देख रहे हैं, coupon code क्या है? ottfb1int75 और यह जो coupon code है वो मैंने आपको इसी वीडियो की description में provide करा दिया है, जहाँ पे आप copy करके simply यहाँ पे पेस्ट भी कर सकते हैं अब यहाँ पे मैंने coupon code को enter कर दिया है, नीचे है apply का option जिसके पर मैंने click कर दिया है और कुछ ही second यहाँ पे हमें लगेंगे और देखेंगे कि आप हमारा जो coupon code है वो successful ही यहाँ पे applied हो चुका है और 114 रुपे की हमने यहाँ पे बचत कर ली है, अग यहाँ पे हम कर देते है इसके उपर thanks के उपर click, अब click करने के बाद में यहाँ पे हमें only 25 रुपीज की ही payment करनी होगी, तो जैसा कि भी आपने देखा है कि यहाँ पे जो जखास मतली प्लान था जो की 214 रुपे में हमें दिखा रहा था, यहाँ पे जो हमने coupon code apply किया है, coupon code apply होने के बाद में only हमें यहाँ पे 25 रुपीस की payment करनी है, 114 रुपे की यहाँ पे हमने save कर ली है, अब देखें यहाँ पे आपको केवल 75 रुपे की payment करनी है, और payment करने के लिए आपको काफी सारे payment method भी मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ से आप payment कर सकते हैं, अपने credit card से, debit card से, दोनो option यहाँ पे चाते हैं, चूज कर सकते हैं, अगर यहाँ पे हमें आपको एक और बार बता देता हूँ, कि अगर आप UPI से payment करेंगे, तो UPI के अंदर payment करने के बाद में आपका जो auto pay है, वो activate हो जाएगा, auto pay का मतलब है कि next time आपकी जो payment है, वो UPI के through automatic हो जाएगी, आपके पूछे बिना ही, आपकी अकाउंट से payment हो जाएगी, next time दो सो गुननचास रुपे, यहाँ पे आपको अपनी payment को complete कर लेना है, payment complete करने के बाद में आपका OTT Play application का जो धकास मंतली प्लान है, subscription प्लान वो activate हो जाएगा, अब activate होने के बाद में जो 24 OTT application के subscription हमें मिले है, वो कैसे आपको activate करन है, वो भी मैं आपको बता लेता हूँ, तो अब दोस्तों यहाँ पे अगर आपने जखास मंतली प्लान का subscription प्लान का कर लिया है, उसे activate कर लिया है, activate करने के बाद में फिर से आपको OTT Play application को open करना होगा, open करने के बाद में आपको home page पे ही नीचे की side में OTT Play partner करके एक option मिल जाएगा, तो अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पे आप Sony Live, G5, Ullu TV, Lloyds Gateplay, Sunnext, यह जो चैनल देख पा रहे हैं, OTT Play subscription देख पा रहे हैं, जिस भी premium content को आपको देखना है, माझने जी कि अगर आपको Sony Live के premium content को देखना है, तो आपको Sony के option पे क्लिक कर देना है, क्लिक करने के बाद में Sony Live के अंदर जितने भी premium content है, वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो भी web series, movie, जा भी serial यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे, जैसे ही आपको इसके उपर tap कर देना है, जैसे ही आप उस content के उपर tap करेंगे, तो यह आपको Sony Live अप्लिकेशन पे redirect कर देगा, तो अगर आपने Sony Live अप्लिकेशन को अपने mobile phone में install नहीं किया है, तो सबसे पहले आपको play store से Sony Live अप्लिकेशन को install करना होगा, उसके बाद में redirect कर देगा आपको उसी content पे, और Sony Live अप्लिकेशन के through, आप उस premium content को देख पाएंगे, इसी तरह से माले जिए कि अगर आपको G5 के premium content को देखना है, तो simply आपको G5 के option पे click करना है, और यहाँ पे जो premium content है, वो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, अब जिस भी content को आपको देखना है, simply आपको उसके उपर tap कर दे रहा है, tap करने के बाद मे आपको G5 जो application है, उसके उपर indirect कर देगा, और वहाँ से आप premium content देख पाएंगे, तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पी जो आपको 24 OTT Play application subscription मिलने वाले हैं, उसे आप इस तरह से activate कर पाएंगे, तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो, जिसके अंदर मैंने आपको बताया है, कि अगर आप OTT Play application के सोकीन है, तो best offer है आपके लिए, 75 रुपीज में आपको 24 OTT Play application के subscription मिलने वाले हैं, तो पाइदा आपको उठाना बनता है, और जैसा कि मैंने आपको बताया है, कि अगर आप UPI के through payment करते हैं, तो आपका auto pay activate हो जाएगा, जिससे कि first month आपको 25 रुपीज मे मिलेगा, और next month आपको payment automatic कर जाएगी 2.9 रुपीज की, मगर अगर आप subscription को continue नहीं रखना चाहते हैं, तो ऐसे में आप subscription को cancel भी कर सकते हैं, जिसके regarding वीडियो में already बना जुका हो, वीडियो आप टेक आउट कर लीजिएगा, लिंक में आपको वीडियो के description में भी provide करा दि किया है, चैनल को भी subscribe करके पास ही बने bell notification को वाल पर set कर लीजिए, ऐसे informative वीडियो पाने के लिए